तो hey friends, welcome back to AK online point. Friends, मैं बिहार की लेटेस्ट नई सरकारी नौकरी के बारे में हम बात करेंगे। और हाँ, आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, चाहे आप उत्तर प्रदेश से हैं, गुजरात से हैं या फिर आप झारखंड से हैं, आप आवेदन कर सकते हैं। पर्यवेक्षक के पद के लिए वैकेंसी निकाली जा रही है। बिहार की ये सरकारी नौकरी रहेगी और बहुत ही बढ़िया गोल्डन चांस है आप लोगों के लिए। इसकी बहाली बीपीएससी कर रहा है, ठीक है, यानी कि Bihar public service commission. Simply आपको इस वेबसाइट को ओपन करना है और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ग्यारह तीन दो हज़ार बाईस को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, कुछ इस तरह से, एडवाइजमेंट नंबर जीरो तीन दो हज़ार बाईस का। आप देख पा रहे हैं मैं नोटिफिकेशन पर आ चुका हूं और यहां पर आप देख पा रहे हैं एक सौ सात पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की जा रही है और कैटेगरी वाइज वैकेंसी यहाँ पर डिवाइड की गई है। A K online point dot com पर इसकी शॉर्ट इन्फॉर्मेशन बहुत ही जल्द आपको देखने को मिल जाएगी आर्टिकल के माध्यम से और बड़ी ही आसानी से आप वहाँ से आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर वेतन जो है आपको स्तर सेवन का दिया जाएगा। बात कर लेते हैं शैक्षणिक योग्यता की। तो किसी भी परिणत विश्वविद्यालय से बैचलर ऑफ प्लानिंग या post graduate diploma course in remote sensing and G I S यानी specialisation in urban and region studies या मास्टर इन प्लानिंग या फिर मास्टर इन टाउन प्लानिंग या फिर मास्टर इन रीजनल प्लानिंग या मास्टर इन अर्बन प्लानिंग या मास्टर इन सिटी प्लानिंग या मास्टर इन कंट्री प्लानिंग या समकक्ष योग्यता, यानी इनमें से आपके पास कोई भी एक क्वालिफिकेशन या इसके समकक्ष आपके पास कोई भी एक क्वालिफिकेशन है, आप आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। यानी कि देख पा रहे हैं जो डिग्रियां मांगी गई हैं, इन सभी में से आपके पास कोई भी एक डिग्री है, आप आवेदन कर सकते हैं। और नोट में यहाँ पर कहा गया है कि शैक्षणिक योग्यता से संबंधित सभी प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि छः चार दो हज़ार बाईस के अंदर के होने चाहिए, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपका क्या है कि रिटर्न एग्ज़ाम लिया जाएगा जो कि दो घंटे का होगा, एक सौ पच्चीस अंक पूछे जाएंगे, सौ अंकों का होगा, एक सौ पच्चीस प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। और वैकल्पिक पत्र भी यहाँ पर आपका होगा, प्लानिंग दो घंटा एक सौ पच्चीस सौ, ठीक है, अथवा मैं आपको यहाँ पर ऑप्शनल दिया गया रहेगा, ये आप देख लीजिए इस तरह से। तो ये जो है आप यहाँ पर आरक्षण के बारे में भी बताया है। आप अगर बिहार से हैं तो आपको डोमिसाइल लगाना पड़ेगा, आपको आरक्षण मिलेगा। आप अदर स्टेट से हैं, ठीक है, तो आपको आरक्षण नहीं दिया जाएगा, जनरल में ही आपको रखा जाएगा इस तरह से। और इम्पोर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं तो ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभ करने की जो तिथि है पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस से ऑनलाइन अप्लाई हो होना स्टार्ट हो जाएगा। मैं वीडियो लेकर आ जाऊंगा। और आवेदन की अंतिम तिथि छः चार दो हज़ार बाईस रखी गई है, ठीक है। और हाँ, फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद उसकी हॉट कॉपी जो आपकी निकलेगी प्रिंट आउट, उस प्रिंट आउट को आपको स्पीड पोस्ट या निबंधित डाक से आवेदन भी करना होगा। हॉट कॉपी एवं सभी प्रमाण पत्र आपको प्राप्त होने की अंतिम तिथि बीस चार दो हज़ार बाईस अपराह्न पाँच बजे तक, यानी कि छः तारीख तक इसकी लास्ट डेट है। उसके बाद जो आप प्रिंट आउट निकाल लेंगे, प्रिंट आउट निकालने के बाद सपोर्टेड डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको उस प्रिंट आउट को क्या है कि स्पीड पोस्ट भेजना है आयोग कार्यालय में। कहाँ पे भेजना है? आयोग कार्यालय में आपको स्पीड पोस्ट या फिर निबंधित डाक के माध्यम से उसकी हार्ड कॉपी आपको भेज देनी है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के बाद रजिस्ट्रेशन डाटा एडिट करने का ऑप्शन रहेगा, जो कि पेमेंट करने के पूर्व तक ही रहेगा। तो आप फॉर्म को अच्छे से फिल कीजिएगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे फॉर्म फ़ी की, तो आपसे सात सौ पचास रुपये यहाँ पर लिए जाएंगे, जो जनरल कैंडिडेट होंगे या फिर जो अदर स्टेट से होंगे, और केवल बिहार राज्य के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति से मात्र दो सौ रुपये यहाँ पर लिए जाएंगे। महिला उम्मीदवारों को दो सौ रुपये लिए जाएंगे, चाहे जिस भी कैटेगरी से हों, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। और अन्य सभी अदर स्टेट से सात सौ पचास रुपये यहाँ पर वसूले जाएंगे, आप चाहे भी जिस कैटेगरी से हों। सिलेबस वगैरह की बात करते हैं, देखिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, सारी डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और हाँ, आपका जो रिटर्न एग्जाम होगा, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है, तो थोड़ा आप सिलेक्शन प्रोसेस ज़रूर पढ़ लीजिएगा। चयन प्रक्रिया, विज्ञापित पदों के विरुद्ध नियुक्ति हेतु तो संयुक्त उम्मीदवारों के चयन के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, इसमें इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा, ठीक है। और आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो लिखित परीक्षा होगी, ये सभी के लिए क्या कैसे अंक लाने हैं वो बताए गए हैं। तो लिखित परीक्षा में दो पत्रों की होगी, जिसमें एक पत्र अनिवार्य है, एक पत्र वैकल्पिक होगा। अगर आप चाहें तो दे सकते हैं, वरना उसे छोड़ सकते हैं। और प्रथम पत्र सामान्य अध्ययन वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव होंगे और एक वैकल्पिक पत्र भी वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव होगा, जो कि प्लानिंग यानी कि अथवा प्रमाण पत्र एवं अपने अस्थायी अधिवास अंचल के राज्य सरकार द्वारा सूचित अंचलाधिकारी द्वारा निर्गत अस्थायी निवास प्रमाण पत्र मान्य होगा। इस तरह से कुछ होगा आपको, ठीक है। और ये रहा उसका आ, क्या है कि आगे चल के इसका सिलेबस भी आपको देखने को मिल जाएगा कि क्वेश्चन कहाँ से है, वो सिलेबस आपको कैसे देखना है। सिलेबस देखने के लिए फिर से आपको वेबसाइट पे वापस आना है, ठीक है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं इंपॉर्टेंट नोटिस है, एडवाइजमेंट है, यहीं पर ये दिखा दिया गया है सिलेबस फॉर एग्जामिनेशन। और सिंपली यहीं पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप अपना सिलेबस डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। मैं डाउनलोड के बटन पर क्लिक करता हूँ और सिलेबस कुछ इस तरह से डाउनलोड होकर आ गया है। ये आप देख पा रहे हैं आपका यहाँ पर सिलेबस दिया गया है। समान अध्ययन है जो कि अनिवार्य पत्र है दो घंटे का, सौ अंक। उसके बाद प्लानिंग दो घंटे का है सौ अंक, और रिमोट सेंसिंग एंड जीआईएस का दिया गया है। इसमें क्या कैसे क्वेश्चंस होंगे सारी चीज़ें यहाँ पर आपको बताई गई, आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। सारे के सारे नोटिफिकेशन आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ज्वाइन करें, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। फिर नेक्स्ट वीडियो में चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय।